नमश्कार आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूं कि फाइव स्टार होटल में जब हम जाते हैं तो वहाँ पर चाय कॉफी पीने के लिए रूम में अरेंचमेंट होता है बार बार हमें ऑर्डर देने की ज़रूरत नहीं होती है उसके लिए कुछ सामान हर रूम में ही उपलब कराया जाता है उसमें क्या क्या होता है मैं आपके साथ शेयर करती हूं और दिखाती हूं तो इस तरीके की पूरी एक ट्रे होती है जिसमें की हर चीज रखी होती है इस ट्रे में हमें चाय कॉफी पीने के लिए मग मिलते हैं एक कैटल होती है एक ये दूसरी तरह की कॉफी बनाने के लिए kettle होती है इसकी वीडियो में अलग से बना दूँगी वरना ये वीडियो थोड़ी से लंबी हो जाएगी इसमें अलग लग तरह की हमें चाय मिलती है कम से कम तीन से चार तरह की होती है जैसे कि यहां पर है ये एक चाय ये है उसके बाद दूसरी चाय ये है तीसरी चाय ये इनमें सब में थोड़ा थोड़ा सा टेस्ट का flavor का अंतर होता है उसके बाद ये है और फिर coffee है और coffee एक और तरीके की भी है ये वाली जो कि इस container में बनती है इसकी वीडियो मैं आपके साथ अलग से शेयर करूंगी और यहाँ पर यह मीठा है जो यह जीरो शुगर के पैकेट्स है यहाँ पर उसके अलावा यह वाइट शुगर और यह ब्राउन शुगर के पाउचें जो भी जिस तरीके की शुगर लेना चाहता है यह सब कौफी, शुगर और चाय के साथ बगल में रुखे है मिल्क के छोटे चोटे पैक यह नॉर्मल मिल्क से थोड़ा गारा मिल्क होता है जो कि एक मग में एक भी काफी होता है जिसको थोड़ा से ज्यादा दूद वाली चाय पीने की आदत है वो इसके दो ये पैकेट यूज़ कर सकता है और जब हम इसको बना लेते हैं चाय को, कौफी को तो उसको मिलाने के लिए ये stirrer होता है कि इसमें हम समान डाल के हिला सकते हैं, ये steel का बना हुआ है वाश करके एकदम साफ हो जाता है और जब हम इनको use कर लेते हैं तो इसमें रख देते हैं और ये जो भी पाउच हमने यूज की होते हैं उसका जो बचा हुआ है लेफ्ट ओवर वो इसमें डाल देते हैं क्यूंकि ये इसमें से अलग हो जाता है इसको वाश करके फिर ये लोग नेक्स टाइम के लिए प्रिपेर कर देते हैं इस केटल में हम पानी गरम करते हैं जिसका सॉकेट यही पर होता है मैं आपको दिखा दिए मैंने सॉकेट लगा दिया इसमें हम पानी डालते हैं पानी डालकर ये बटन हम प्रेस करते हैं तो ये ऐसे खुल जाएगा और उसके बाद जब हमें इसको आन करना है तो यहां से ब बंद हो गया और वो लाइट चली गई और इसकी वीडियो मैंने आपको कहा कि मैं आपके साथ अलग से शेयर करते हूं क्योंकि इतनी छोटी नहीं है इसको मुझे आपको पूरा बना कर दिखाना होगा तो ये सारा समान हमें होटेल से जो हम रूम बुकिंग करते हैं उसमें ही मिलता है इसका हमें कोई अलग से पैसा नहीं देना पड़ता है और ये रूम में होने से बहुत हेल्प हो जाती है कि जब मर जी हमें थोड़ी कॉफी पीनी है, चाए पीनी है तो हम पी सकते हैं एक और अच्छी बात है कि जब इसमें हमें समान चाहिए तो हम इनसे फोन पर और मांग सकते हैं, फोन जो इंटरकॉम होटल का ही होता है वहाँ पर हम फोन करते हैं और बता देते हैं कि क्या requirement है यहां क्या खतम हुगया है यहां हमें क्या और ज्यादा चाहिए तो वो समान वो एकदम हमारे पास दुबारा से ले आते हैं और हम इसको जब चाहें यूज़ कर सकते हैं तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है आपको अच्छा लगा है कि फाइस्टार होटल में किस तरह से रूम में ही चाय कॉफी की facility होती है जिसका कि हमें कोई अलग से पैसा नहीं देना होता है वो हमारे रूम रेंट में पहले ही included होती है तो आप इस वीडियो को लाइक और पुछ पसंद आया है तो कमेंट करके ज़रूर बताईएगा और मेरे चैनल को जिसने सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि इस वीडियो के साथ पूरी चेन है फाइस्टार होटल में किस तरह से हमें आना है जाना है रूम की इंसाइड होटल की आउटसाइड एरपोर्ट की बहुत सारी वीडियो हैं तो आप देख सकते हैं तो फिर मिलती हूँ अगले किसी वीडियो में तब तक के लिए बाइबाई